तो क्या हाल है मेरे भाइयों का? सब बढ़िया है ना? सबसे पहले तो मेरी तरफ से और मेरे भाई हार्दिक की तरफ से आपको और आपकी फैमिली को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूँ अपनी फैमिली के साथ और फ्रेंड्स के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे हो और मज़े कर रहे हो, क्योंकि मज़े करने चाहिए लाइफ में। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को सपोर्ट भी करना चाहिए, तभी तो आगे बढ़ूंगा मैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि realme GT Neo 3T 21,000 rupees में एक बहुत अच्छा फ़ोन है और वो क्यों अच्छा है मैंने वीडियो में आपको बताया था। लेकिन मैंने कहा था इस फ़ोन का जो कैमरा है वो काफ़ी एवरेज परफॉर्म करता है, मुझे कैमरा कुछ खास नहीं लगा। मैं आपके कमेंट्स देखता हूँ और जिन भाइयों ने ऑलरेडी इस फ़ोन को परचेस कर रखा है उन्होंने भी नीचे कंफर्म करा कि हाँ कैमरा फ़ोन का कुछ खास नहीं है। तो आपका फीडबैक शेयर किया करो, मेरे को अच्छा लगता है देखना। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पिक करें आज की वीडियो में और काफ़ी सारे मैं आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले साजिद भाई का डाउट क्लियर कर देते हैं। तो साजिद भाई का सवाल है कि क्या आज की रेट में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड इनका बजट है, Vivo T one Pro purchase करना सही रहेगा या फिर नहीं? और Vivo T one Pro में स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट मिलता है, six G B one twenty eight G B model की ये बात कर रहे हैं। अ, साजिद भाई ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का हो गया क्योंकि सेल ओवर हो गई है, बट हर महीने सेल आएगी तो आप नेक्स्ट सेल का वेट कर लो। कैशबैक के बाद ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा है और बाईस हज़ार में अच्छा फ़ोन है स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट के साथ, AMOLED display, high refresh rate और इसमें ना आपको गेमिंग परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। तो इसको आप डेफिनेटली परचेस कर सकते हो। अभी ट्वेंटी टू का मिल रहा है कैशबैक के बाद, सेल में परचेस करना ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में आपको अगेन मिल जाएगा। मैं इस वीडियो में आपको कमाल का एक स्मार्ट टीवी और एक साउंड बार भी बताने वाला हूँ बजट प्राइस सेगमेंट में। बजट वैसे डिपेंड करता है, हर पर्सन का अलग होता है, बट मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट्स हैं। उन पे भी नेक्स्ट सेल में दोबारा ऑफर आएगा तो वो मैं आपको बता दूंगा, तो वीडियो एंड तक देखना। गाइस मैं एक चीज़ आपको बड़ा क्लियरली बता देता हूँ, जैसे कि आप इस कमेंट में नीचे देख सकते हो, Telegram me at tech for mob करके, मेरा कोई टेलीग्राम पे अकाउंट ही नहीं है। तो ये बेसिकली स्कैम कर रहे हैं कि मैं आपको कुछ गिव अवे कर रहा हूँ तो आपसे ये एडवांस लेते हैं प्रोडक्ट को कोरियर करने का। मैं कभी भी एडवांस नहीं लेता, कभी भी ना कोई कोरियर चार्जेस लेता हूँ जब मैं कोई गिव अवे करता हूँ, तो ये फ्रॉड है। ऐसे अगर आपको कभी कमेंट्स आते हैं तो इन्हें इग्नोर कर दिया करो। नेक्स्ट सवाल पूछा है आदित्य भाई ने, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का इनका बजट है, तो कोई बेस्ट फोन बता दो फटाफट। भाई फटाफट पूछना होता है तो Instagram पे मैसेज कर लिया करो, बिकॉज uh, मैंने अभी देखा आपका ये सवाल और वीडियो में आंसर कर देता हूँ। थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको वैसे मिल जाएंगे। वन प्लस टेन आर एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो डायमेंसिटी एटी वन हंड्रेड मैक्स के साथ आता है, उस फोन में कोई हीटिंग इश्यूज नहीं है। आ, लेकिन अगर आप सेकंड हैंड परचेस करने का प्लान करते हो तो vivo x eighty आपको second hand thirty five thousand rupees के अराउंड मिल जाएगा। अगर नया फ़ोन लेना है तो वन प्लस टेन आर एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको कैमरा भी अच्छा चाहिए um, तो Samsung S twenty one F E five G एक बेटर ऑप्शन रहेगा अगर आप गेमिंग नहीं करते हो। लेकिन गेमिंग करते हो तो वन प्लस टेन आर आप ले लेना। नॉर्मल यूसेज के लिए Samsung S twenty one F E में आपको कैमरा अच्छा मिल जाएगा, डिस्प्ले अच्छी है, performance day to day life में अच्छी है और बैटरी बैकअप भी अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को डिसेबल कर दोगे तो डिसेंट मिल जाएगा बैकअप आपको। iQOO nine S E भी अगर ठीक प्राइस पे मिल रहा हो तो एक बार को कंसिडर कर सकते हो, वो भी अच्छा फोन है, उसका कैमरा भी अच्छा है, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ परफॉर्मेंस भी अच्छी देगा वो फोन।
अब अशोक भाई ने पूछा है कि iQOO Z5 कैसा फ़ोन है? ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड ये फ़ोन है स्नैपड्रैगन 778 के साथ। फ़ोन तो ठीक है, लेकिन आईपीएस डिस्प्ले होने की वजह से ये फ़ोन इग्नोर कर दो क्योंकि बेटर ऑप्शन अवेलेबल है। Vivo T1 Pro purchase कर लो, सेम यूजर इंटरफेस आपको मिल जाएगा वीवो के फ़ोन में और AMOLED display high refresh rate के साथ और स्नैपड्रैगन 778 इस फ़ोन में भी दिया गया है। तो ओवरऑल Vivo T1 Pro एक काफ़ी बेटर ऑप्शन है iQOO Z5 से। अजय भाई पूछ रहे हैं कि 40,000 के अराउंड अच्छा इनका बजट है और इनको एक बढ़िया कैमरे वाला फ़ोन चाहिए। अजय भाई थोड़ा सा बजट अगर बढ़ा सकते हो तो vivo x80 आपको ऑफलाइन में, ऑनलाइन तो महंगा है 50,000 के अराउंड है, ऑफलाइन में बड़े इजीली अगर नेगोशिएट करोगे तो 45,000 रुपीज़ के अराउंड मिल जाएगा eight G B one twenty eight G B storage के साथ। और इस फोन का जो रेयर कैमरा है वो सीरियसली काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। अगर आप सेल्फी ज़्यादा कैप्चर करते हो तो फ्रंट कैमरा काफ़ी एवरेज है vivo x80 का, तो तब परचेज मत करना। ऐसे में Samsung S21 FE आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिल जाएगा और वो एक परफेक्ट ऑप्शन है मेरे अकॉर्डिंग। यार इसको साइलेंट करना मैं भूल गया था। तो S21 FE thirty five thousand में और 45 में vivo x80 दोनों कमाल के ऑप्शन है। Samsung S22 भी मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ, बट उसका बैटरी बैकअप अच्छा नहीं है, लेकिन कैमरा बॉस बहुत अच्छा है। तो अगर बैटरी बैकअप में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, फ्रंट कैमरा रियर कैमरा बिल्कुल फ्लैगशिप लेवल का चाहिए, तो Samsung S22 आपको ऑफर्स में सेल में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाता है, तो उसको भी एक बार आप देख सकते हो। अब हसन भाई को पच्चीस हज़ार में Best Camera Phone चाहिए। इस सवाल का जवाब देना दोस्त बड़ा मुश्किल है। जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया कि मेरे को realme GT neo 3t एक अच्छा फ़ोन लगता है, ऑफर्स में ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाता है, बट इसका कैमरा कुछ खास नहीं है। iqoo neo 6 आप कंसिडर कर सकते हो, twenty six twenty seven thousand के अराउंड कैशबैक के बाद अगर मिल जाए। उसका कैमरा बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन प्राइस के हिसाब से डिसेंट परफॉर्म करता है और ओवरऑल फ़ोन की परफॉर्मेंस भी ठीक है। बस अगर आप फन टच ओएस के साथ एडजस्ट कर सकते हो तो, because fun touch OS में ऐप्स मेमोरी में नहीं रहती और काफ़ी जल्दी रीलोड हो जाती हैं, तो थोड़ा बहुत यूज़र इंटरफेस मेरे को वो इतना पसंद नहीं है। iQOO 9 SE अगर थर्टी थाउजेंड तक का बजट आप स्ट्रेच कर सकते हो तो वो भी देख लेना। केतन अग्रवाल भाई जानना चाहते हैं कि इनको OLX पे बेसिकली एक डील मिल रही है, OnePlus Nord 2 5G अभी यूज़ कर रहे हैं, एक्सचेंज में इनको Samsung S20 FE 5G मिल रहा है। तो Samsung S20 FE 5G अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो आप एक्सचेंज में ले सकते हो, मतलब उनको अपना फ़ोन देके। तो Samsung S20 FE 5G का कैमरा बेटर है और यूज़र इंटरफेस आपको थोड़ा सा बेटर मिलेगा as compare to OnePlus के जो फ़ोन्स होते हैं, तो कर सकते हो। और ऑलमोस्ट सेम प्राइस के फ़ोन है तो एक्सचेंज करने में ऐसा कोई आपका लॉस नहीं है। बोर हो गए हो, चेंज करना चाहते हो तो कर लो। अब ये जो सवाल है ये मेरे से ज़्यादा उन्होंने आपसे पूछा था, मेरी एक वीडियो पे कमेंट आया था, थोड़े पटाखे बज रहे हैं यार तो आवाज़ आएगी उसकी वीडियो में। iqoo neo 6 का कैमरा कैसा है ये बेसिकली जानना चाहते हैं। भाई मैंने कैमरा कंपैरिजन करा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वीडियो देख लो वैसे आप। और iqoo neo 6 का कैमरा छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये के फ़ोन के हिसाब से मेरे को डिसेंट लगता है, ना बहुत ज़्यादा अच्छा है ना बहुत बुरा है, बट डिसेंट पिक्चर्स आ जाती हैं यार, मतलब ठीक है आप ले सकते हो फ़ोन। वेल, ये जो सवाल है ये सैयद भाई ने पूछा था मेरे से, GT Neo 3T की वीडियो पे कमेंट आया था कि थोड़े पैसे और डाल के पोको F4 भी मिल जाएगा। सैयद भाई एक बात समझने की कोशिश करो, Snapdragon 870 GT Neo 3T में भी है, पोको F4 में सेम प्रोसेसर है।
और एमोलेड डिस्प्ले दोनों फ़ोन में मिल जाती है। लेकिन मैंने आपको realme GT Neo 3T इसलिए रिकमेंड करा, एक ये सस्ता है, दूसरा इसका यूज़र इंटरफेस ज़्यादा रिलायबल है एज कंपेयर टू ये जो पोको और शाओमी के फ़ोन्स हैं, because future में अपडेट्स के बाद शाओमी के फ़ोन्स में MIUI में बग्स ज़्यादा देखने को मिलते हैं एज कंपेयर टू Realme के जो फ़ोन्स हैं। ये करंट सिनेरियो के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो ऐसे में ज़्यादा रिलायबल और ज़्यादा अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपको जब GT Neo 3T में मिल रहा है तो आप पोको F4 में क्यों एक्स्ट्रा पैसे डालोगे? सिंपल सा आंसर है। टेक्निकल एंजॉय पूछ रहे हैं, should you buy iPhone 11 in 2022? तो मैं आपको पहले भी जब मैंने सेल के ऊपर वीडियो बनाई थी, जब आईफोन्स पे डिस्काउंट था, तो मना किया था कि 2022 में आईफोन 11 मैं पर्सनली तो परचेस नहीं करूंगा। एक तो वो एक 4G फ़ोन है और उसकी डिस्प्ले LCD display मिलती है, तो मुझे पसंद नहीं है यार वो फ़ोन। इट्स बेटर कि आप थोड़ा सा छोटा फ़ोन ले लो, आईफोन 12 मिनी ले लो, थोड़े से पैसे और डाल के वहाँ पे आपको ओलेड डिस्प्ले मिल जाएगी बढ़िया प्रोसेसर के साथ, और वो एक 5G फ़ोन होगा। बेटर है ओवरऑल, मतलब आईफोन 12 मिनी काफ़ी, मतलब मुझे, मैंने यूज़ किया था, मुझे काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता है वो आईफोन 11 से, क्योंकि डिस्प्ले छोटी है तो क्या हो गया, ओलेड डिस्प्ले में आपको आइस पर स्टेन नहीं पड़ेगा, वीडियोस देखने में ज़्यादा मज़ा आएगा। LCD डिस्प्ले यार अब तीस पैंतीस हज़ार रुपये के आईफोन 11 में वो मज़ा ही नहीं आएगा, मत लेना आईफोन 11 2022 में कोई भी मत लो। मेरे से Instagram पे ना काफ़ी सारे भाई पूछते रहते हैं कि एक अच्छा टीवी बता दो, अच्छी साउंड बार बता दो। देखो, जो प्रोडक्ट मैं या मेरा कोई फैमिली मेम्बर रिलेटिव यूज़ कर रहा है उसके बारे में बात करूंगा मैं, क्योंकि एक्सपीरियंस शेयर करना ऐसे ही होता है, बिना प्रोडक्ट को यूज़ करे बताना गलत हो जाएगा। फिफ्टी फाइव इंच में QLED TV मैंने Instagram स्टोरी में भी आपको बताया था, अगर फॉलो नहीं करा तो भाई को आप फॉलो कर लो, जो बढ़िया डील होती है मैं डाल देता हूँ पोस्ट वापस स्टोरीज में। तो 55 इंच में QLED Toshiba का एक मॉडल है, ये आप देख सकते हो स्क्रीन पे। आ, ये मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा बिकॉज इसकी जो ओवरऑल ब्राइटनेस है वो 400 निट्स के अराउंड रहती है, और जब आप कोई HD कंटेंट देख रहे होगे, HDR वीडियो प्ले करोगे, तो इसमें जो पीक ब्राइटनेस है वो अप टू 550 निट्स के अराउंड चली जाती है। तो इसकी ब्राइटनेस अच्छी है और ये टीवी बहुत बढ़िया है, इसमें आपको मजा आएगा मतलब कंटेंट देखने में। कलर मैपिंग बहुत बढ़िया है, कलर कॉन्ट्रास्ट बहुत अच्छा देखने को मिलेगा इस टीवी में आपको। तो ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है और ये अमेजॉन फ्लिपकार्ट की सेल में फोर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिल रहा था। तो नेक्स्ट सेल का वेट कर लेना, 47, 48 जहां आपको कैशबैक वगैरह के बाद मिल जाए, इसको परचेज आप कर सकते हो। मेरे रिलेटिव में कोई फैमिली में इस टीवी को यूज़ कर रहे हैं। साउंड बार की बात कर लेता हूँ। अगर आप नौ दस हज़ार रुपये की रेंज में साउंड बार परचेस करने का सोच रहे हो तो सैमसंग की आप देख सकते हो, बट मेरे अकॉर्डिंग थोड़े पैसे बढ़ा लोगे तो सेल में चौदह पंद्रह हज़ार में आपको JBL SB271 ये साउंड बार सेल में 14,000 की थी और बहुत कमाल का प्रोडक्ट है। इस पे कैशबैक भी था पंद्रह सौ रुपये, तो साढ़े बारह हज़ार में ये बहुत बढ़िया साउंड बार है। इसमें क्या है कि आपको ना बेस काफ़ी अच्छा मिलता है, उसी के साथ साथ जब आप कोई ऐसे पर्सन हो जिसको मूवीज देखनी है और डायलॉग्स एकदम क्लियर चाहिए, वोकल्स मतलब एकदम एक एक वर्ड क्लियर सुनाई देना चाहिए, तो बेस ज़्यादा होने की वजह से वोकल्स दबते नहीं है, काफ़ी क्लियर सुनाई देते हैं। और बेस को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हो अगर कम करना हो, और कभी फ्रेंड्स वगैरह घर पे आ रहे हैं, पार्टी करनी है, तो बेस वगैरह बढ़ा के मस्त एकदम म्यूजिक एंजॉय कर पाओगे। अपनों के साथ साथ अपने पड़ोसियों के भी होश उड़ा दोगे। 220 वॉट की है, लेकिन बहुत दमदार है जो म्यूजिक आउटपुट है। वेल, ये कुछ कॉमन सवाल मैंने Instagram और यूट्यूब कमेंट्स में से उठाए थे। कोई और सवाल हो तो Instagram पे भाई को फॉलो कर लो और बता देना, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा जल्द से जल्द। उम्मीद करता हूँ कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कैमरा कंपैरिजन वीडियोस बहुत जल्द आने वाली है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, वीडियो को लाइक कर लो और दिवाली है तो एंजॉय करो।